यह देखिए मेरे मसाले तयार हैं प्यास टमाटर धनिया हरी मेट्स नमक लैसून हल्दी पॉडर यह गया गरमसाला यहां मैंने लिया धनिया पॉडर मतलब धनिया तो यहां मिर्च लिया है अगर तीखा खाना है तो ज्यादा लिजी नहीं तो कम ले लिजाएं यह चिकन मसाला मैंने ले लिया है यह हमारे मैसाले और मुर्ट तयार हो गया है बनाने के तैयार मैं ने तो अब बनाने की त्योराइब यहां मैंने कर आई चरह लिया गया और ये रास अरसो का तेल इसमें मैं डालने जारीम फोरन तेज पते मिर्च और इसमें जाएगा जीरा जीरा एक चमस लिया है मैंने मेर्स दो लिये हैं और तेज़ पता भी दो लिया है मैंने अब मैं इसमें डालूंगी यह तेल हो गया गर्म प्यास डालूंगी और इसे भूनूंगी तब तक जब तक यह कलर अपना चेंज न कर दे मतलब यलो यलो टाइप और इसमें लहसुन भी मैंने डाल दिया साथ के साथ ही तो यह देखिए यह अल्मूस्ट पक गया है प्यास देखने पसे ही लग रहा है अब इसी टाम में डालूंगी पोठा मैंने अच्छे सवास करके रखा हुआ है यह देखिए जुकाम के वेड़ से मुझे खासी आ रही है सद्युकाम मुझ रखा है तो यह अच्छे समयने मिला दिया मैं इसको अब ढ़क दोंगी हर पांच मिनट दस मिनट में इसे मैं चक कर दी दोंगी देखिए यह प्याज और पोठा दोनों साथ साथ भूनते भी रहेगा और सीजते भी रहेगा एक्शली पोठा सीजने में बहुत टाइम लग मतलब ऐसा हो जो थोरा मॉस्टर नहीं हो जाए कटने लगे तब तक काली जी नहीं रालेंगे इसमें इसलिए मैं इसे अच्छे से भूनोंगी ढख के भूनोंगी मदो कम से कम 10-15 मिनट लग तो रास पानी डालके मैं इसे अच्छे से भूनोंगी यह देखिए और यह कि अच्छे से पुझे जाए तकी और थोरी दर की खने ड़क दोंगी मैं इसे मसाले बुन के और मेलाती जाओंगी इसमें इसमें तेल बहुत फोडता है तो भूनके मैं थोरी दर के लिए दख दोंगी इसे यह देखिए भून गया हमारा के जुट अब तो यह रहा हमारा के लेजी पुठा तेयार हो गया है यहां पर मैं चेक कर लूँगी और टेस्ट के लिए पहले सही निकाल नूँगी मैं देखिए यह बन गया मैंने कट करके भी देख लिए यह देखने में इतना लजीज लग रहा अतना तेस्टी था तो मैंने बना लिया और टेस्ट के लिए मैंने एक निकाल भी रखा है दे कि मैंने कट के चेक कर लिया था यह रहा जो मैं टेस्ट किया मैंने पहले और यहां मैं गैस फ्लेम आफ कर दूँगी क्योंकि यह बन गया है आप इसे चावल के साथ खाएए रोटी के साथ खाएए इसलिए मैंने थुरा सा पानी डाल दिया है ताकि चावल पे भी खा सके और रोटी पे भी खा सके और यह देखिए फाइनली मैंने खाने के लिए निकाला है रोटी के साथ देखने में बहुत टेस्टी और खाने में भ थांक यू थांक यू थांक यू वाचिन